इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। stugeron tablet एंटीहिस्टामाइन के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। इसका इस्तेमाल मोशन सिकनेस, मोशन के कारण मिचली आना, विशेष रूप से चल रहे वाहन में यात्रा करते समय चक्कर आना, स्पिनिंग सेंसेशन या चक्कर या मेनियर्स रोग, बैलेंस में समस्या के इलाज के लिए किया जाता है। पेट की गड़बड़ी से बचने के लिए stugeron tablet को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार लें, हो सके तो रोज़ एक ही समय पर। अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो जैसे ही याद आए वो खुराक लें। कोई खुराक न छोड़ें, इलाज का पूरा कोर्स पूरा करें और बिना अपने डॉक्टर से बात किए अचानक इस दवा को कभी बंद न करें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में नींद आना, मिचली आना और अपच शामिल हैं। जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव या ध्यान केंद्रित करने वाले कोई भी काम न करें। इससे वजन बढ़ना भी हो सकता है और इसकी रोकथाम करने के लिए आपको स्वस्थ तथा संतुलित आहार लेना चाहिए, अधिक कैलोरी वाला खाना खाने से बचना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। यदि आप पेप्टिक अल्सर, अस्थमा या ब्लड प्रेशर घटने से पीड़ित हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप किसी अन्य दवा का सेवन नियमित रूप से कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए, क्योंकि इससे इस दवा के असर करने के तरीके में बाधा पड़ सकती है। गर्भवती या स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।